गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के भी इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है। हम डिवाइन गाइडेंस लेते हैं और डिवाइन गाइडेंस जब हमें प्राप्त होती है तो उसके माध्यम से हम जानते हैं कि आज हमें क्या करना चाहिए और किन बातों को करने से बचना चाहिए। और इसके लिए हम क्या करते हैं दोस्तों कि एक से लेकर नौ मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। कौन सी रीडिंग है आपकी या कौन सा है आपका मूलांक? अगर आपने हमारे कार्यक्रम को नया ज्वाइन किया है तो एक उदाहरण देकर आपको बताना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है फोर्टीन यानी कि चौदह, तो एक और चार को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर पांच, तो नंबर पांच होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 19 जून 2023 और आज की जो तारीख है 19 यानी एक और 9 को जब हम जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 10। आप तो जानते हैं हम शून्य को नहीं लेते हैं, तो नंबर एक जो है यानी कि आज के दिन का जो मूलांक है, आज के दिन का जो मूलांक है वो है नंबर एक, जिसके स्वामी हैं सूर्य। तो दोस्तों आज के दिन हम बात कर रहे हैं हमारे दूसरे चक्र की, क्योंकि कल हमने बात की थी हमारे मूलाधार चक्र की। आज हम बात करते हैं दूसरे नंबर के चक्र की, जिसे कि कहा जाता है स्वाधिष्ठान चक्र और इंग्लिश में कहा जाता है इसे सेक्रल चक्र। ये जो चक्र है ये हमारा जो जेनाइटल्स होते हैं, हमारे जो जननांग होते हैं, ये उसके ठीक ऊपर मौजूद होता है और इसका जो एरिया होता है इफेक्ट करने का वो पूरा हमारा रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है। और रिप्रोडक्टिव सिस्टम के साथ साथ कहीं ना कहीं ये उससे ऊपर हमारी किडनीज को भी इफेक्ट करता है। और यूं मान के चलिए कि हमारी बैक से लेकर हमारी कमर से लेकर पूरे नीचे तक ये मूलाधार चक्र और ये स्वाधिष्ठान चक्र ही प्रभावित करते हैं शरीर को। अगर किसी भी व्यक्ति को इस ऑर्गन से रिलेटेड किसी भी प्रकार की परेशानी है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम से किसी भी तरह की परेशानी है, तो ये इसी चक्र के ब्लॉक होने पर होता है। अगर किसी व्यक्ति का सेक्रल चक्र यानी कि स्वाधिष्ठान चक्र ब्लॉक है तो वो व्यक्ति बिल्कुल भी क्रिएटिव नहीं होगा, वो कुछ भी करना पसंद नहीं करेगा, बड़ा डिप्रेसिव होगा, अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाएगा, बहुत ज़्यादा कुंठित रहेगा, कुंठित मानसिकता का व्यक्ति रहेगा। तो इस प्रकार से जब ये चक्र ब्लॉक होता है तो लोगों को कई प्रकार की समस्याएं आती हैं। वम, जब हम इस चक्र के, जब इस चक्र को जागृत करने के लिए वम बीज मंत्र का उच्चारण करते हैं तो वम बीज क्या करेगा, इस चक्र को जागृत करेगा और साथ ही साथ इस चक्र को संतुलित भी करेगा।
तो जब भी आप इस चक्र की जागृति पर काम करेंगे तो हो सकता है आपके मन में कई प्रकार की जो है भावनाएं आए, लेकिन आपको क्या करना है, आपको उसको पूरी तरह से अपने संतुलन में और अपने कंट्रोल पे रखते हुए जब आप निरंतर इस चक्र पे जब अपना ध्यान करेंगे, आप वम का उच्चारण करेंगे, तो यही ऊर्जा, क्योंकि मैं आपको क्लियर एक चीज बताना चाहती हूं, हमारे जीवन में जो भी कुछ हम काम करते हैं, यही ऊर्जा, इसी चक्र की ही ऊर्जा हमारे सारे कार्यों को बनाती है। आइए दोस्तों, बिना देर के अपने कार्यक्रम को हम आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं मूलांक एक के लिए हमें हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज मूलांक एक के लिए 19 जून 2023 के लिए, और हमें कहा जा रहा है, शामिन का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपके ऊपर परमात्मा की, आपके अपने गुरुदेव की असीम कृपा बनी हुई है। और ये जो कृपा आपके ऊपर इस प्रकार की बनी है कि कहीं ना कहीं जिस भी कार्य में आज आप हाथ डालेंगे, क्योंकि आज हमने बात की मूलांक एक की बात हम अभी कर रहे हैं और आज की जो तारीख का जो अंक है वो भी नंबर एक ही है। कहीं ना कहीं सूर्य की कृपा आपके ऊपर पूरी तरह बनी है और आप जिस भी कार्य में हाथ डालेंगे आपके सारे काम बनेंगे। जो भी आपके महत्वपूर्ण कार्य हैं वो सूर्यास्त से पहले पहले पूर्ण कर लें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें हमारे एंजल्स, एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 19 जून 2023 के लिए मूलांक दो के लिए। और हमें कहा जा रहा है मूलांक दो के लिए, देखिए दो कार्ड आए हैं, ओहो तीन कार्ड्स आए हैं मूलांक दो के लिए। पहला कार्ड आया है फायर गार्डियन का, दूसरा आया है ट्रेवलर का और तीसरा है द्राविड़ का कार्ड। आपको कहा जा रहा है कि आपकी जो ऊर्जाएं हैं वो आज की बहुत अच्छी ऊर्जाएं हैं और आज के दिन ना थोड़ा कार्य का बोझ आपके ऊपर रह सकता है। बहुत सारे कार्य जो हैं वो आपकी जिम्मेदारी में आज होंगे, तो ऐसे में आपको क्या करना है, पावर आपके पास होगी हर तरह की, आप हर तरीके से शक्तिशाली महसूस करेंगे। तो ऐसे में अपनी उस पावर का सदुपयोग करें, बड़े सोच समझ के एक एक कदम आपको आगे बढ़ाना है। और साथ ही साथ देखिए आज हमने बात करी जिस चक्रा की, आ, उस चक्र का ही सिंबल आज यहाँ पर आ भी रहा है। आपको कहा जा रहा है कि आप जो भी कोई कार्य करेंगे बहुत शिद्दत के साथ, पूरी क्रिएटिविटी के साथ आप उस अपनी चीज़ को आगे बढ़ाएं और वही एनर्जी आज आपको यात्रा भी करा रही है, यानी कि आपको आज काफ़ी ज़्यादा भाग दौड़ करनी पड़ सकती है अपने कार्यों को लेकर। लेकिन आपको ये भी कहा जा रहा है कि आप जिस चीज़ों पर भरोसा करते हैं उन चीज़ों पर आपको यकीन करना होगा, उसी विषय पर आपको आगे बढ़ना होगा, अडिग रहना होगा। मतलब साफ है, मतलब साफ है कि आज के दिन आपको लीडरशिप क्वालिटी मिल सकती है, आपको आज किसी कार्य की लीडरशिप मिल सकती है, आपकी जिम्मेदारी पे जो काम होंगे आप बखूबी उसे निभाएंगे, बशर्ते कि आप दूसरों पर आश्रित ना रहें।
आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमारे को एंजल्स एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 19 जून 2023 के लिए। और हमें मूलांक तीन के लिए कहा जा रहा है, ट्रेवलर का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है आज के दिन यात्रा का योग है। ये जो यात्रा है आपके लिए बहुत ही अच्छी रहने वाली है, सुखदाई रहने वाली है। कहीं ना कहीं आपको इस यात्रा के लिए आ, काफ़ी कुछ आपको प्राप्त हो सकता है, जैसे कि नेम फेम भी प्राप्त हो सकता है, आपको अवार्ड रिवॉर्ड प्राप्त हो सकते हैं। कुल मिला के आप अपने जीवन में एक सही मार्ग के लिए, एक राइट डायरेक्शन के लिए आप आज यात्रा करने वाले हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं आज मूलांक चार के लिए। और हमसे कहा जा रहा है शील्ड मेडन का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि सबसे पहले तो आज आपको बहुत सावधानी बरतनी है, वाहन चलाने में सावधानी बरतें, किसी भी प्रकार की दुर्घटना से सावधान रहें। आज के दिन आपको क्या करना है कि अग्नि से, बिजली से, ऐसी चीजों से आपको थोड़ा संभल के रहना है। आज आप जो है कोई जो भी कोई काम करें तो पहले उसकी प्रॉपर प्लानिंग तैयार करें, फिर ही आप आगे बढ़ें। ये नहीं कि बिना सोचे समझे आप किसी भी कार्य को करने के लिए निकल गए। आवश्यक हो तो ही आप बाहर जाएं, थोड़ा सा आज आप सतर्क रहें। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स आज के लिए हमें क्या गाइड कर रहे हैं 19 जून 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमसे कहा जा रहा है, स्टार एंसेस्टर का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आप बिल्कुल भी अकेले नहीं हैं। आज के दिन आपको एक बहुत अच्छी गाइडेंस प्राप्त होने वाली है आपके अपने गार्डियन एंजल्स, आपके अपने प्रोटेक्टर्स, आपके अपने इष्ट देव, आपके अपने गुरुदेव सूक्ष्म जगत से आज आपको फुल सपोर्ट करने वाले हैं। आज के दिन आपका जो इनर सेल्फ है, यानी कि आपकी जो अंतरात्मा है, वो परमात्मा के साथ बहुत स्ट्रांगली कनेक्ट होने वाली है या परमात्मा की दिव्य शक्तियों के साथ कनेक्ट हो सकती है और आपको सही सलाह दे सकते हैं, आपको कुछ गाइडेंस मिल सकती है, उसे अवश्य ही फॉलो करें। फिर चाहे वो आपकी पर्सनल लाइफ के लिए हो, किसी रिलेशनशिप के लिए हो या फिर आपके कार्य क्षेत्र से संबंधित हो, जो भी आपको गाइड किया जा रहा है उसे अवश्य ही फॉलो करें। इसे केवल और केवल अपना वहम ना समझें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें परमात्मा, हमारे एंजल एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 19 जून 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमसे कहा जा रहा है, लेडी का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि एक महिला के कारण आपके जीवन में आज सुख समृद्धि आ सकती है। अब ये जो महिला हैं ये आपकी माताश्री भी हो सकती हैं, उनके आशीर्वाद से आपकी चीज़ें बन सकती हैं, आपकी धर्मपत्नी हो सकती हैं, आपकी पार्टनर हो सकती हैं, आपकी मित्र हो सकती हैं, प्रेमिका हो सकती हैं या आपकी कलीग भी हो सकती हैं। और अगर आप देवी भगवती के उपासक हैं तो उनकी कृपा भी हो सकती है। आज के दिन कुल मिला के एक महिला का बहुत इंपॉर्टेंट रोल आपके जीवन में रहने वाला है।
और आपको जो है वो धन लाभ की प्राप्ति हो सकती है, आपको अबंडेंस प्राप्त हो सकता है। जिन चीज़ों को आप प्राप्त करना चाहते हैं ये महिला की वजह से आपको अवश्य ही मिलेगा। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 19 जून 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमसे कहा जा रहा है, शाओलिन मास्टर का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है आपकी एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, काम का करने का जोश बहुत अच्छा है, बहुत कुछ करना चाहते हैं, लेकिन हड़बड़ी बहुत से कार्यों को बिगाड़ देती है। तो आज के दिन आपको क्लियर कहा जा रहा है कि एक एक कदम सोच समझकर उठाएं, क्योंकि आप पर कुछ लोगों की नज़र भी हो सकती है कि अब आप कुछ गलत करें और आपको आक्षेप लगाया जाए। तो थोड़ा सा आज के दिन आपको अपने विरोधियों से, अपने आलोचकों से सावधान रहने की आवश्यकता है और सोच समझकर कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय आज आपको लेना है, विशेष तौर पर आपके करियर को लेकर या फिर किसी भी प्रकार के धन संबंधी मामले को लेकर। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमारे एंजल्स, एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 19 जून 2023 के लिए और मूलांक आठ के लिए हमें कहा जा रहा है, वॉरियर का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन कुछ चैलेंजेस आपके समक्ष आ सकते हैं। हो सकता है कि आपको किसी चीज़ की सुरक्षा करनी पड़े, विशेष तौर पर अगर मैं बात करूं आपके आत्मसम्मान की, आज आपके आत्मसम्मान की सुरक्षा के लिए आज आपको खड़ा होना पड़ेगा। हो सकता है कि बहुत सारे लोग काफ़ी दिनों से आपको पिंच करने की कोशिश कर रहे हो, आपका काम बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन आप एक खून का घूंट पी के रह जाते हो, शांत हो जाते हो कि कोई बात नहीं, I will not react, I will not react, but आज कहीं ना कहीं आपको उनको जवाब देना ही पड़ेगा, लेकिन बड़े प्यार से, तरीके से, प्रेम और करुणा के साथ। कहीं ना कहीं आज आपको अपोज करना होगा हर उस चीज़ का जो कि आपके लिए ठीक नहीं है। आज आपको स्टैंड लेना होगा अपने लिए। और परमात्मा आपसे क्या कह रहे हैं कि आप अकेले नहीं हैं, डिवाइन आपके साथ हैं, आज आप खड़े रहिए, क्योंकि जो व्यक्ति खुद के लिए खड़ा होता है तो परमात्मा भी उस व्यक्ति का साथ देते हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 19 जून 2023 के लिए और मूलांक 9 के लिए हमसे कहा जा रहा है, ओरेकल का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है आज के दिन हड़बड़ी ना करें, कोई महत्वपूर्ण निर्णय ना लें, किसी भी व्यक्ति पर भी भरोसा करने से पहले 10 बार सोच लें, क्योंकि आज कोई महत्वपूर्ण आपको जानकारी प्राप्त होने वाली है। जो भी कोई आपका कंसर्न का विषय है, जिस भी विषय के बारे में आप सोच रहे हैं, तो उसके लिए आपको सही गाइडेंस बिल्कुल डिवाइन टाइमिंग पे प्राप्त होगी, लेकिन तब तक थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना जरूरी है। कोई भी महत्वपूर्ण डिसीजन स्पेशली वित्तीय संबंधी मामलों में अभी ना लें। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, आप लोग हमेशा स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। आप हमारे कार्यक्रम को जो प्रेम देते हैं, हमारी पूरी टीम आपका धन्यवाद देती है।
आपके भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के panchang की। आज दिनांक है 19 जून सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। आषाढ़ मास है, शुक्ल पक्ष है, ग्रीष्म ऋतु है, तिथि आज की प्रतिपदा है और आज का वार है सोमवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो आद्रा नक्षत्र शाम बाद आठ बज के दस मिनट तक रहेगा, आगे पुनर्वसु नक्षत्र है। योग आज का वृद्धि है और योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ है, योग कारक है। जो भी काम करेंगे उसमें वृद्धि होगी, तो इसका सदुपयोग कीजिए। और करण आज बव है, सुबह ग्यारह बज के छब्बीस मिनट तक, आगे बालव करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के तेईस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के इक्कीस मिनट का है। आज का राहु काल सुबह साढ़े सात से नौ बजे के बीच है। इसमें कोई अच्छा कार्य यानी जो शुभ कार्य होते हैं या लंबी यात्राएं हैं ये नहीं करनी चाहिए, लेकिन क्योंकि सुबह सुबह ये राहु काल आया है तो भगवती का स्मरण अवश्य करें। अगर आप दुर्गा दुर्गा नाम भी लेंगे तो यही काल आपके लिए योग कारक हो जाएगा। राहु की पीड़ा शांत होती है, कार्य सिद्ध होते हैं और भगवती की कृपा मिलती है। अभिजीत मुहूर्त आज ग्यारह बज के चौवन मिनट से बारह बज के पचास मिनट दोपहर में है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे। इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा ताकि कोई असफलता हाथ ना लगे। ये हैं दोपहर बारह बज के पचास मिनट पे, फिर दोपहर एक बज के छियालीस मिनट पे, फिर दोपहर बाद तीन बज के सैंतीस मिनट और चार बज के तैंतीस मिनट पे। आज का दिशाशूल दर्शकों पूर्व दिशा में, तो पहली कोशिश तो ये करें कि पूर्व दिशा की यात्रा को टाल दें, कल जा सकते हैं, लेकिन अगर आज जाना बहुत जरूरी है तो परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है, पूर्व की ओर मुख कीजिए, दर्पण में अपना खुद का मुख देखिए और पांच कदम पीछे चलिए और इस दौरान अपने अपने इष्ट या भगवान श्री राम को अपने हृदय में मानते हुए और फिर इस दिशा में यात्रा कीजिए। ऐसा करेंगे तो यात्रा बहुत ही शुभ, मंगलमय, सुरक्षित और योगकारक हो जाती है और दिशाशूल आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करता। आज का शुभ समय दर्शकों यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह नौ बजे से साढ़े दस बजे तक और फिर दोपहर दो बज के दस मिनट से शाम सात बजे तक। ये बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज़्यादा शुभ और योगकारक समय हुआ करते हैं, तो जब अच्छे एफर्ट्स करने हो तो इन समय का ध्यान रखिए ताकि सफलता के चांसेस ज़्यादा रहें। आज की चंद्र राशि दर्शकों मिथुन है, जिससे कि आज का ये जो दिन है सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वालों को अपने अति आत्मविश्वास पर आज रखना है नियंत्रण। ओवर कॉन्फिडेंट ना रहें, नहीं तो कहीं ना कहीं समस्या आएगी। वृष राशि वालों को मिलेगा बड़ा धन लाभ का अवसर। मिथुन राशि वाले आज पूरा दिन रहेंगे डबल माइंडेड।
कर्क राशि वाले किसी प्रकार के बड़े नुकसान से हो सकते हैं विचलित। कोई इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं तो सोच समझ के करें। सिंह राशि वालों को अचानक धन लाभ की स्थिति बनती हुई दिख रही है और कन्या राशि वाले अपने कैरियर में बढ़ेंगे आगे, विशेष करके जो अकाउंट्स, बैंकिंग, फाइनेंस से, इंश्योरेंस से जुड़े हुए लोग हैं। तुला राशि वाले भाग्य में आ रहे अवसरों का लाभ उठाते हुए दिखेंगे और वृश्चिक राशि वाले आज वाहन चलाने में बढ़ते हैं सावधानी। धनु राशि वाले पार्टनरशिप के व्यापार में पाएंगे सफलता और सामंजस्य और मकर राशि वालों को पैसे का लेन देन आज शत्रुता की ओर आगे ले जा सकता है। कुंभ राशि वाले छात्र छात्राएं किसी प्रकार की कोचिंग संस्थान में पाएंगे नई दिशा और मीन राशि वाले आज धैर्य रखें, किसी की बातें आपको बहुत बुरी लग सकती है तो ऐसी स्थिति को इग्नोर करते हुए चलें। अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, आज हम सुंदरकांड के एक बहुत ही अच्छे प्रसंग पे, बहुत ही सुंदर प्रसंग पे चर्चा करेंगे कि कैसे मोटिवेशन का बहुत बड़ा महत्व, बहुत बड़ा रोल हुआ करता है, कैसे बड़ी शक्ति का अर्थ ये नहीं होता कि हम उच्छृंखल हो जाएं और कैसे अनुशासन को हम अपने जीवन का एक अहम हिस्सा बनाएं। देखिए, जब समुद्र लांघ कर सीता जी की खबर लाने का काम आया तो सारे के सारे वानर शांत बैठे थे, विशेष करके हनुमान जी जो शाप की वजह से अपना बल भूले हुए थे वो एकदम शांत बैठे थे। तो ऐसी स्थिति में जामवंत जी कहते हैं कि कहे रीच पति सुनु हनुमाना, काचु प्रसाद रहो बलवाना, पवन तनय बल पवन समाना, बुद्धि विवेक विज्ञान निधाना, कवन सो काज कठिन जगमाई। संसार में ऐसा कौन सा कार्य है जो ना होई तात तुम पाई, जो आप नहीं कर सकते। ऐसी स्थिति जब उनको बताई जाती है, यानी जो एकदम डिमोरलाइज बैठे हैं, अपना बल भूल चुके हैं, इस स्थिति में अगर उनको कॉन्फिडेंस दिया जाता है, यानी एक बड़े व्यक्ति के द्वारा, एक एजेड पर्सन के द्वारा, एक गुरु के द्वारा, एक गार्जियन के द्वारा जब उनको बताया जाता है कि आप सब कुछ कर सकते हैं, तो क्या होता है, राम काज लगी तब अवतारा, सुनत ही भयहु पर्वताकारा। वो पर्वत के आकार के हो गए, कनक बरण तन तेज विराजा, मानहु अपर गिरिन कर राजा। अब हनुमान जी इस मोटिवेशन से बल याद करके अपने निज स्वरूप को विकसित करते हैं, प्रकट करते हैं। और फिर क्या होता है कि सिंहनाद करी बारह बारह, शेर की तरह वो नाद करते हैं, लीला ही ना हो जल निधि खा रहा, इस पूरी जो ये जल निधि है इसको अभी के अभी पी जाऊं, और सहित सहाय राव नहीं मारे, इस रावण को उसके सारे सहयोगियों के साथ साथ में मैं मारूंगा, और आने हूं यहाँ त्रिकूट उपारी, और यहाँ आता हूं उस पूरे त्रिकूट पर्वत को जिसपे ये लंका बसी है, इसको उपाड़ के इसको निकाल के ले आता हूं। तो फिर आगे वो कहते हैं, इतना कॉन्फिडेंस आने के बाद भी, इतना सब कुछ होने के बाद भी वो कहते हैं, अपने से बड़े से पूछते हैं। इससे ये सीखिए कि पूरी क्षमता, पूरी शक्ति होने के बाद भी अपने से बड़ों से पूछकर कार्य करना चाहिए कि जामवंत मैं पूछूं तो ही उचित सिखावनु दीजहूं मोई, जो मेरे लिए सटीक हो, सही हो, वो मुझे बताइए। यहाँ पूरा सक्षम होकर भी अपने बुजुर्ग से सलाह लेनी चाहिए, ये वो बता रहे हैं।
और फिर आगे जामवंत जी क्या कहते हैं कि इतना करहो तात तुम जाई, सीता ही देखी कहो सुधिलाई। इतना सा करना कि जाना, सीता जी को देखना वो कैसी है, ये पूछकर ये देखकर समझ के वापस आ जाना। तो दर्शकों, इस पूरे प्रसंग से समझिए कि कैसे मोटिवेशन की आवश्यकता होती है और कैसे सर्वसमर्थ होकर भी अपने बड़ों का सम्मान करना चाहिए। ये आज की ज्ञान चर्चा का सार है। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सारी समस्याओं के सरल समाधान लाएंगे और जिन्हें करके आप असफलता अड़चनों को जीवन में पीछे छोड़ते हुए बहुत ही तेज गति से, कॉन्फिडेंस से सफलता की ओर अग्रसर होंगे। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आप सभी लोग आज विमंदित बच्चों के आश्रम में दूध और दूध की बनी हुई मिठाई वितरित कीजिए। साथ ही सवा किलो गौघृत अपने सिर पर से 11 बार उतारा करके किसी ऐसे शिव मंदिर में दीजिए जहां अखंड ज्योति जला करती हो। तो उस अखंड ज्योति में आप अर्पित कर दीजिए उस घी को। आने वाला पूरा वर्ष बहुत ही सुख, शांति, सुकून और ईश्वरीय कृपा में बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। दर्शकों, आज के उपायों में हम आपको बताएंगे वो सटीक उपाय जिन्हें करके आपको जीवन में कभी धन की कमी नहीं रहेगी। धन धान्य जब जीवन में बना रहता है तो बाकी सारे जो हमारे आश्रम हैं, जो धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, उसमें अगर हमारे पास अर्थ रहता है तो बाकी तीन की सिद्धि भी तभी होती है। तो सबसे पहले तो ये समझिए कि यदि माता लक्ष्मी को आपने प्रसन्न करना है तो सुबह सूर्योदय से पहले पहले स्नान करके श्री सूक्त के सोलह पाठ, सोलह पाठ श्री सूक्त का और एक पाठ पुरुष सूक्त और ग्यारह पाठ कनक धारा स्तोत्र के करने चाहिए। इसको अपनी एक आदत बना लीजिए। इसके साथ साथ प्रत्येक रविवार रात्रि में एक स्टील या संभव हो तो चांदी के लोटे में कच्चा दूध और जल मिलाकर अपने सिराने रख लिए और अगले दिन यानी सुबह सोमवार के दिन उस दूध पानी को कीकर की जड़ में यानी शमी वृक्ष की जड़ में डाल दिया कीजिए। ये आप सात बार दोहरा लीजिए, यानी सात वीक्स इसको कर लीजिए और देखिए चमत्कार कैसे होता है। ऐसे ही अपनी तिजोरी में आप स्फटिक का श्रीयंत्र और एक कुबेर यंत्र, शुभ योग जैसे कि कोई सर्वार्थ सिद्धि योग आ रहा हो, गुरुपुख्य योग आ रहा हो, ऐसी स्थिति में लाके रखिए और पंचोपचार से उसका नित्य पूजन कीजिए। और फिर पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र में अनार की जड़, भरणी नक्षत्र में कुशा की जड़, रोहिणी नक्षत्र में गूलर की जड़, ये सारी चीजें लाकर उस यंत्र के पास स्थापित करते जाएं। और फिर नित्य श्रीम श्रिये नमः, श्रीम श्रिये नमः इस मंत्र का जाप करते हुए सतत जाप यानी बिना गिने हुए करते रहें और श्री यंत्र पे ग्यारह गुलाब अर्पित करते रहें। ऐसा अगर आप करते रहेंगे जीवन में कभी धन की कमी नहीं आएगी। ये अकाट्य सटीक अमोघ प्रयोग है, आप करके देखिए। ऐसे जिन लोगों की जन्म पत्रिका में शनि चंद्रमा का विष दोष होता है तो वो लोग आज पीपल के पांच पत्तों पर कुछ मावे की मिठाई, एक एक पान हर पत्ते पर रखें और दोपहर ढाई से साढ़े तीन बजे के बीच में काली माता के मंदिर जाएं, वहां अर्पित करें और फिर भगवान शिव जी के मंदिर जाकर वहां सवा किलो साबुत चावल चढ़ा दें। बहुत जल्दी वो योग आपका समाप्त हो जाएगा, चिंता मुक्त हो जाएंगे, परेशान नहीं होंगे, जो विष दोष की जो समस्याएं चल रही थी वो शांत होंगी।
ऐसे ही चिंता, तनाव या किसी लंबी बीमारी से जो लोग ग्रस्त हैं, आज के दिन दो छोटे छोटे उपाय अवश्य करें। सुबह 11 बजे 18 मिर्च के बीज एक गिलास पानी में डालकर रोगी या पीड़ित पर एंटी क्लॉकवाइज आप सात बार उतारा कर लें और उस पानी को कहीं कचरे में फेंक दें। फिर रात को सवा नौ बजे पीपल वृक्ष के नीचे 11 घी के दीपक जला के आए और वापसी में भगवान शिव जी का कोई मंदिर हो तो दूध की बनी हुई कोई मिठाई वहां अर्पित कर दें। इससे आपकी सारी समस्याएं दूर होगी, शांति का अनुभव होगा और बहुत ही जल्दी आपको सफलता के मार्ग भी मिल जाएंगे। तो ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपकी बड़ी बड़ी समस्याओं का अंत कर रहे हैं और आपको दे रहे हैं आगे बढ़ने का एक नया मार्ग। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारी दर्शक आनंदिता जी की दिल्ली से। 7 जून सन 2004 का इनका जन्म है, रात्रि बारह बज के तीन मिनट दिल्ली। प्रश्न किया है, मेडिकल में कैरियर देखिए। आनंदिता जी, बिल्कुल आपके मेडिकल में करियर है, आप आगे जाकर एक प्रसिद्ध महिला और बाल विशेषज्ञ डॉक्टर बन सकती हैं, ऐसा आपकी जन्म पत्रिका दर्शा रही है। आप मेहनती सेल्फ मेड पर्सनैलिटी हैं, आगे भी अपने दम पर अपनी शख्सियत बनाएंगी, लेकिन आपके भाग्य शुक्र और पंचमेश बुध दोनों अस्त हैं, तो ऐसे में आपका जो सफर है वो आसान तो बिल्कुल नहीं रहेगा। इसलिए अच्छा ये रहेगा कि आप बुध और शुक्र के साथ साथ गुना जाप अवश्य करवाएं, जिससे जीवन सहज और सुगम हो जाए और आगे से आगे आपको सफलता मिले। आज की दूसरी पत्रिका ये हनुमान सहाय जी की चूरू राजस्थान से। 11 सितंबर 1964 का इनका जन्म है, शाम सात बज के तीन मिनट चूरू। प्रश्न है, स्वास्थ्य समस्याओं का इलाज बताइए, कब तक समय सही होगा ये बताइए। देखिए, आपकी जन्म पत्रिका दर्शा रही है कि आप रक्त विकार के साथ साथ वायु विकार, बदन दर्द या अर्थराइटिस जैसी समस्या से ग्रस्त है, साथ ही हृदय संबंधित कॉम्प्लिकेशंस, हार्ट से संबंधित कोई कॉम्प्लिकेशंस भी आने लगे हैं। ऐसे में योग प्राणायाम बहुत ज़्यादा विशेष कीजिए। प्रातःकाल खाली पेट हल्दी लीजिए, क्योंकि आपका लग्नेश गुरु है। सुबह जो पहली चीज़ अगर आप हल्दी लेंगे तो उससे बृहस्पति गुरु आपके प्रबल होंगे। गुड़ का सेवन आपको नित्य करना चाहिए, जिससे आपको रक्त दोषों में शांति आएगी, मंगल प्रबल होगा। स्थिति आपकी इसी जुलाई से, एक जुलाई से ही सुधरने लगेगी। आप नीम, पीपल और बरगद और बिल्व के वृक्ष अधिक से अधिक संख्या में लगाइए। साथ ही नित्य चार माला लघु मृत्युंजय की आप पाठ करते रहें, जाप करते रहें, जिससे ग्रह दोषों से मुक्ति मिलेगी और बहुत जल्दी आपका स्वास्थ्य भी सुधर जाएगा। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशेष उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए हुए उपायों को सही विधि सटीक समय पर करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे। और जो ज्ञान चर्चा सत्संग हमने किया, हनुमान जी के व्यक्तित्व से कुछ चीजें हमने सीखी है कि कैसे कॉन्फिडेंस को कंट्रोल में रखना चाहिए, अपने बड़ों का आदर करना चाहिए, गुरु माता पिता गार्जियंस का सम्मान करना चाहिए और उनसे पूछकर अपने जीवन के महत्वपूर्ण निर्णय लेने चाहिए। इसे आप जीवन में उतारेंगे। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।